बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar इन दिनों समाधान यात्रा पर हैं और बिहार के लगभग सभी जिलों में घूम रहे हैं। आज इसी कड़ी में Nitish Kumar अपने गृह जिला नालंदा पहुंचे, जहां उन्होंने Rail Budget को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि पता नहीं क्यों Rail Budget को आम बजट के साथ जोड़ दिया गया है। आम बजट से रेलवे के बजट को अलग कर संसद में पेश किया जाना चाहिए। जिस तरह से पहले अलग से रेलवे का बजट पेश होता था उसी प्रकार से अब भी हो। इस दौरान Nitish Kumar ने अपने पुराने दिनों को याद करते हुए कहा कि अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में जब वो रेल मंत्री थे तो रेलवे का जितना हो सका उन्होंने विकास किया। उस वक्त हर पार्टी के लोग इनमें शामिल होते थे। इसके अलावा उन्होंने युवाओं को रोजगार देने के लिए रेलवे और बहाली की भी मांग की।
जरा साहब, जब हम रेल मंत्री थे श्रद्धेय अटल जी की सरकार में, तो जरा उस समय का पता कर न लीजिए कि रेलवे में कैसे हम लोग कितना लोगों को नौकरी दिलवाए थे। और रेलवे में तो मिलना ही चाहिए।
सर सर नालंदा
आज सबसे बड़ी बात है, वो बात और हम कहेंगे कि रेल का जो बजट था, हाउस में जब उसकी चर्चा होती थी, आपको मालूम है रात भर चलता था हाउस।
डिबेट।
हम जब उसका जितने दिन हम रहे, रात भर जब आता था बजट, और इतनी खुशी होती थी। और उस समय का समूचा अखबार को देख लीजिए, कितनी चर्चा होती थी एक एक चीज के बारे में, सब लोगों का रुख था। तो इसका जो निर्माण था, तो इसके लिए तो बताइए, रेलवे के लिए तो बहुत बड़ी चीज है ना।
फिर से अलग बजट हो।
तो हम तो कहेंगे कि फिर रेलवे का तो करवाइए ना, बजट काहे के लिए अलग किए हुए। रेलवे का तो बड़ा इंपॉर्टेंस है, एक एक आदमी को आने जाने का रास्ता पहले से ही है। अब कितना ज्यादा विकसित किया गया हम लोगों ने किया। श्रद्धेय अटल जी की सरकार में जब हमको दोबारा बनाए, हमने कहा, वो स्वीकार किए और एक एक चीज को उसके बाद जो विकसित किया गया। अब इसके बाद आगे तो और बढ़ाना ही, आबादी भी बढ़ गई और ज़्यादा बन जाए, खूब अच्छा हो जाए, एक एक चीज़ हो जाए, वो अच्छी चीज़ है। और बहाली तो होनी ही चाहिए, बहाली तो होनी ही चाहिए। लेकिन हाँ, हम तो चाहेंगे कि भाई फिर कम से कम ये जो बजट की और एक एक चीज़ को उसके बाद जो विकसित किया गया, अब इसके बाद आगे तो और बढ़ाना ही, आबादी भी बढ़ गई और ज़्यादा बन जाए, खूब अच्छा हो जाए, एक एक चीज़ हो जाए, वो अच्छी चीज़ है।
सर नालंदा डायरी में सर
और बहाली तो होनी ही चाहिए, बहाली तो होनी ही चाहिए। लेकिन हाँ, हम तो चाहेंगे कि भाई फिर कम से कम ये जो बजट पेश होता था रेल का, वो बजट रहना चाहिए।
सर नालंदा डायरी में सर।
काहे पता नहीं क्या इन लोगों को हुआ कि उसका बजट नहीं रहने दे रहे हैं। खूब चर्चा होती थी, अब पूरे देश में उसकी चर्चा होती थी, सारे कोई पार्टी के हों, एम पी लोकसभा में हो, राज्यसभा में, सब लोग कितना भाग लेते थे। और जब हम लोग काम करते थे, जरा इन लोगों को कह दीजिएगा कि उस समय का पता करवा लीजिए कि कितना ज़्यादा कोई पार्टी का एम पी रहे, कोई पार्टी का लोकसभा राज्यसभा, कितना ज़्यादा लोग पसंद करते थे। सब लोगों का बैठा करके काम करते थे कि छः महीना में अपने एरिया का बताइए, उसमें कम से कम कुछ देते थे, एक बात बताइए, एक करते रहते थे हम लोग। और कितनी खुशी होती थी।
अब आज लोग जो राज में हैं तो और उनके उनके के जो जगह था वह हम लोग कम किए हैं। सब चीज को याद तो रखिए लोग।
सर नालंदा डेयरी में सर चार लाख टन, लेकिन वहाँ पैंतीस हजार मिलता है सर।
हम लोग तो सब दिन अटल जी को याद रखेंगे, समझ गए ना, उनके प्रति हमारा सम्मान।
विशेष राज्य के दर्जे की मांग पर उन्होंने कहा कि इसको लेकर हम लोग शुरू से ही इसकी मांग केंद्र सरकार से करते रहे हैं, लेकिन केंद्र सरकार इस पर ध्यान नहीं देती है।
तो आपको मालूम है कि पिछली बार एक एक जगह हम जा करके देखे मेरा
ने किया सर, पिछड़े राज्य को एकजुट।
हम्म तो तो करते ही रहे, शुरू से करते रहे। इसके लिए तो कितना बड़ा आंदोलन चलाए हैं, आप लोगों को तो याद होगा।
जी।
ग्यारह का बारह का सबका कितना ज़्यादा कार्यक्रम होता था, याद होगा तेरह में। तो सब तो हम लोग मांग करते ही रहे शुरू से, लेकिन इसको नहीं माना गया। तो अब कोई आप लोग पूछते हैं तो हम कह देते हैं, लेकिन बाकी तो अपना काम कर ही रहे हैं ना, अपनी तरफ से तो अपना काम करते हैं।
जाति आधारित
जाति आधारित गणना को लेकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मुख्यमंत्री ने कहा कि अब तो कोर्ट ने भी उनके पक्ष में फैसला दिया है और ये सबके हित में है।
अब वही देख लीजिए, अब सुप्रीम कोर्ट ने इस पक्ष में फैसला दिया, बहुत लोग समझ रहे थे नहीं करेंगे, अरे तो सबके हित में है।
सुप्रीम कोर्ट का है सर।
अभी जाति आधारित गणना हम पहले ना बता दिए हैं, जनगणना तो केंद्र सरकार का काम है, हम लोग तो राज्य में कर रहे हैं। तो राज्य में कर रहे हैं तो एक एक चीज़ की जानकारी, और आपको पहले से भी बताएं कि हम लोग जानना चाहते हैं सबकी आर्थिक स्थिति को देखें, तो एक एक चीज़ की जानकारी होगी तो विकास के काम को आगे बढ़ाने में सुविधा होगी ना। स्थिति को देखें तो एक एक चीज़ की जानकारी होगी तो विकास के काम को आगे बढ़ाने में सुविधा होगी ना। कैसे लोगों को मदद करें, कैसे उनको आगे बढ़ाएं, इस मकसद से किया जा रहा है। तो इसीलिए तो देख लीजिए पक्ष में ही फैसला हो गया। अब बीच में लग रहा था कि सब सारे पार्टी की सहमति से भला बताइए किया गया है, और उसके बाद कुछ लोग अपना कर लिए। और हमको देख के तो बड़ा अफसोस हुआ था, हम अखबार ही में देखे थे वो बिहार शरीफ में कौन आदमी था। हम तो हम बहुत लोग का जरा मिलवाओ तो हमको जी, अगर बिहार शरीफ का सचमुच है तो हमसे पूछे। अब भला बताइए कौन आदमी था, हमको नहीं पता है। अखबार वहाँ हम देखे, हम नहीं जानते, हमसे तो कोई मिला नहीं।
मुख्यमंत्री ने नगर निकाय चुनाव को लेकर भी सरकार की जीत का स्वागत किया।
और नगर निकाय का तो चुनाव हुई तो, तो उसके लिए तो जो बनाए थे हम लोग और जो कर रहे थे बात हुई तो हम लोगों ने सामने रख दिया कि ठीक है हम लोग फिर कर लेते हैं सर्वे करके, और हाई कोर्ट को बता दिया, उसका चुनाव हो गया। और चुनाव में वही लोग शामिल हुए जो पहले अपना मतदान किए थे, मतदान नहीं मतलब अपना जो नॉमिनेशन किए थे, तो नॉमिनेशन वाले जितने किए थे उन्हीं का हो गया। तब कितना खुशी है सबको। किसी तरह का दिक्कत आई, जो बीच में दिक्कत आई तो सब काम हम लोग करा करके उन लोगों को दे दिए मौका। तब क्या, अब तो सबका ओथ हो गया है।
सब अब बिहार।
समाधान यात्रा पर बवाल को लेकर भी मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा कि हम शुरू से लोगों के बीच घूमते हैं, जब हम बी जे पी के साथ थे तब भी लोगों के बीच घूमते थे।
तो हम तो जब भी जाते रहे तो घूमते रहे। जब हम यहाँ के थे एम एल ए एम पी, जब भी उधर थे इधर रहे तो उसमें हम सब जगह नहीं जाते थे। आप जान लीजिए, जब हम खाली जब एम एल ए थे छियासी सतासी समय से लेके पूरा एक एक एरिया घूमे थे। उसका तो बाद में हम एटी नाइन में एम एल ए बने और एक सॉरी एम पी बने, और एक बार तो यहाँ से भी दो हज़ार चार में भी हम यहाँ के भी एम पी बने, वो अलग बात है। लेकिन हम घूमते रहे और देखते रहे। और बिहार शरीफ तो बहुत इम्पोर्टेंट है ना, पहले नाम क्या था, बिहार है ना। और देश, अब बिहार राज्य भर का क्या नाम है, बिहार। तो हमने इसको कहा बिहार शरीफ कहो इसको। अब बिहार शरीफ, अब पूरा बिहार पूरा राज्य का नाम। तो इसका जरा ध्यान रखना चाहिए एक एक चीज का, एक एक चीज का सब।
विशेष। ये।
आपको बता दें कि Rail Budget को लेकर Nitish Kumar का ये बयान ऐसे वक्त में आया है जब इकतीस जनवरी से संसद में बजट सत्र शुरू होने वाला है। अब देखना होगा कि उनके इस बयान के बाद अन्य पार्टियों के नेताओं का Rail Budget को लेकर क्या रुख रहता है। पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से अभिषेक कुमार की रिपोर्ट।